क्या आप अपनी स्किन को, अपने चेहरे को गोरा, खूबसूरत, चमकदार, रौनकदार, निखरा हुआ बनाना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि चेहरे की ब्राइटनेस इतनी बढ़ जाए कि सब उसको देखकर प्रभावित हो जाए? तो आज मैं आपको ऐसा नुस्खा देने जा रहा हूं जिसे आप घर पर बनाएंगे और आपका चेहरा दमदार, चमकदार, रौनकदार, निखरा हुआ 5 से 7 दिनों के अंदर आपको फीलिंग आना शुरू हो जाएगी कि वाह क्या कमाल होने लग गया। जो 20-20 हजार रुपए की क्रीम्स लगाने पर भी असर नहीं होता। तो क्या करना है, 3 चम्मच बेसन लेना है, उसको एक कटोरी में डालें, उसमें 2 चम्मच शहद मिला लें और 2 चम्मच गुलाब जल मिला लें, आधा चम्मच हल्दी मिला लें। इन सबको अच्छे से मिला के पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को अपने पूरे चेहरे पे, आंखों के नीचे, आंखों के ऊपर, माथे पे, गालों पे, गले पे, गर्दन पे, कानों के आसपास, जहां जहां पर आपको लगता है कि आपकी स्किन टोन नीचे दबी हुई है, उस पे लगाएं और 15-20 मिनट तक इसे लगा रहने दें, रेस्ट कर लें। उसके बाद जाकर ताजे पानी से इसे धो दें और फिर तौलिए से हल्का हल्का टैप करते हुए उसको सुखाएं। और उसके बाद 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच ग्लिसरीन दोनों को मिलाकर उसको चेहरे पे अच्छे से लगाएं। जहां जहां आपने पेस्ट लगाया था वहां वहां अच्छे से लगाएं और 10, 15, 20 मिनट तक लगा रहने दें। उसके बाद ताजे जल से धो दें और चेहरे को तौलिए से टैप करते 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 सुखा दें। बस सिर्फ इसे रोज करना शुरू कर दें। आप कहेंगे स्वामी जी हमारी स्किन 1-2 टोन अप हो गई। कैसे अप हो गई? क्या आप गोरे हो गए? नहीं, आपकी स्किन जो काली हो गई थी मैंने उसको निकलवा दिया। आपकी स्किन पे जो टैन था हमने उसको बाहर कर दिया। आपकी स्किन पे जो daag dhabbe, nishan, आंखों के नीचे काले घेरे, उन चीज़ों को बाहर निकाल दिया। क्योंकि प्रकृति ने जो आपको स्किन दी थी वो स्किन खराब होने लग गई थी, प्रदूषण की वजह से, सूर्य की तेज रोशनी की वजह से, या पिंपल्स वगैरह के निशान की वजह से, या ओवर स्ट्रेस लेने की वजह से आपकी स्किन पे जो निखार आना चाहिए था, वो स्किन बाहर की चीज़ों का मुकाबला करते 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 धीरे धीरे मुरझाने लग गई थी। बस उसे ठीक किया तो आपका असली रूप बाहर निकलने लगा। जो आपकी स्किन 1-2 टोन नीचे तक दब गई थी वो निकल गई और आपकी स्किन खिलखिला उठी।